गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे दो चरों में रैखिक समीकरण युग्म को, ठीक है। रैखिक समीकरण युग्म का पार्ट वन हम अध्ययन कर चुके थे, पार्ट टू हम पढ़ेंगे। पार्ट वन को हम पढ़ चुके थे, पार्ट टू में हमें उसी के क्वेश्चन नंबर टू को पढ़ना है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू को पढ़ते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है, ठीक है। पार्ट टू में मतलब पार्ट टू में क्वेश्चन नंबर दो के केवल तीन ही क्वेश्चन है, तो उन्हीं को हम कर लेते हैं। उसके बाद हम एक्सरसाइज थ्री पॉइंट सेवन जो ऐच्छिक है उसे पढ़ लेंगे। इसके बाद हमारा चैप्टर फोर स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं अपनी क्लास पर। देखिए क्वेश्चन नंबर टू का जो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है कि निम्न समस्याओं को रैखिक समीकरण युग्म के रूप में व्यक्त कीजिए, फिर उनके हल ज्ञात कीजिए। ठीक है, सबसे पहले इसको समीकरण युग्म को रैखिक समीकरण बना लेना है, उसके बाद इसको हल कर देना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर पहला कह क्या रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन में देखिए इस तरह के जब भी क्वेश्चन आते हैं तो हम बस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लें, क्वेश्चन हमारा जो होता है वो निकल आता है। क्वेश्चन को पढ़िए, देखिए ध्यान से क्या बोला गया क्वेश्चन में, ऋतु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है। ऋतु दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है, ठीक है। अब वहीं पे धारा के अगर ये अनुकूल की बात की है, ठीक है, अनुकूल मतलब दिशा में और प्रतिकूल मतलब विपरीत दिशा में, ठीक है। तो जब धारा के प्रतिकूल मतलब विपरीत दिशा में वो चलेगी तो दो घंटे में चार किलोमीटर तैर कर लेगी। कितने कर लेगी? चार किलोमीटर दो घंटे में अगर प्रतिकूल चलेगी धारा के, और धारा के अगर धारा की ही दिशा में चलेगी तो बीस किलोमीटर तैर लेगी, ठीक है। अब देखिए इसमें पूछा क्या गया है, तो पूछा गया है कि उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम स्थिर जल में तैरने की चाल और धारा की चाल को मान लेते हैं, ठीक है। तो चलिए देखिए अनुकूल में हमेशा जब दिशा एक अनुकूल को बोला जाता है उसी दिशा में और प्रतिकूल को बोला जाता है विपरीत दिशा में। तो जब भी विपरीत दिशा में कोई चलेगा तो वो वहाँ पे माइनस, मतलब वहाँ पे माइनस लगाया, चिन्ह लगाया जाता है। अनुकूल दिशा में वहीं पे कोई चलेगा तो वहाँ पे प्लस का साइन लगता है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या है हमारा पहला, तो क्वेश्चन है माना ऋतु की स्थिर जल में तैल तैरने की गति कितनी है, तो हम मान लेंगे माना ऋतु की जो चाल है जल में तैरने की गति वो कितनी है, तो वो है यक्स, ठीक है।
वो है यक्स किलोमीटर, ये हमने मान लिया यक्स किलोमीटर प्रति घंटा। और धारा की चाल, तो धारा की चाल हमने कितना मान लिया है, वाई किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए धारा की दिशा में बात करेगा तो हमने कहा था जब धारा की दिशा में चाल करेगी तो नाव की जो जल में तैरने की जो चाल होगी और धारा की चाल होगी वो आपस में क्या हो जाएंगी, जुड़ जाएंगी। तो ये जुड़ जाएंगी आपस में, जब धारा की दिशा में जाएंगी तो बन जाएगा x प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। और अगर धारा के प्रतिकूल जाएगी चाल तो प्रतिकूल चाल हमने कहा था घटती है, मतलब विपरीत दिशा में, तो हो जाएगी यक्स माइनस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए ये हमने सूत्र पढ़ा है, सूत्र होता है समय बराबर दूरी बटे चाल, यही होता है, ठीक है। तो देखिए पहली जो कंडीशन थी हमारी क्वेश्चन में बोली गई है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कंडीशन फर्स्ट, लिख दीजिए कंडीशन फर्स्ट, ठीक है। कंडीशन फर्स्ट में क्या बोला गया था, तो देखिए कंडीशन ओ एन, ठीक है, कंडीशन फर्स्ट। तो देखिए कंडीशन फर्स्ट में बोला गया था, कंडीशन फर्स्ट में बोला गया है कि, या अकॉर्डिंग टू कंडीशन आप लिख सकते हैं फर्स्ट कंडीशन। कंडीशन बोला है कि दो घंटे में वो कितना चलता था, बीस किलोमीटर चलता है, दूरी उसकी कितनी है, बीस किलोमीटर। तो देखिए जो सूत्र होता है वो होता है समय बराबर दूरी बटे चाल। समय पहली कंडीशन में दो घंटे दिया गया था और जो दूरी दी गई थी वो बीस किलोमीटर दी गई थी, ठीक है। तो लिख दिया गया, क्या लिखा गया, तो देखिए यहाँ पे बटे चाल की बात करें तो चाल हमारी थी यक्स प्लस वाई धारा की दिशा में, तो लिख दिया हमने दूरी बीस किलोमीटर और चाल हमारी जो थी वो यक्स प्लस वाई लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। और ये समय दो घंटे। अब हमने इसके नीचे क्या मान लिया, दो मान लिया, मान लीजिए ये इस तरह से तिर्यक गुणा करवाया, ये एक्स प्लस वाई इधर आ जाएगा, दो इसके नीचे आ जाएगा, तो बन जाएगा एक्स प्लस वाई बराबर बीस बटे दो के, दो से हम काट देंगे कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा, तो एक्स प्लस वाई बराबर दस के, ये समीकरण नंबर हमारा फर्स्ट बन जाएगा, हमने बना दिया, ठीक है। अब सेकेंड कंडीशन की बात करेंगे तो यहाँ पे लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू सेकेंड कंडीशन, ठीक है, लिख दीजिएगा according to second condition. Second condition की बात करें, सेकेंड कंडीशन में बोला गया है कि जब धारा के प्रतिकूल चलता है, ठीक है, तो धारा के जब वो प्रतिकूल चलता है तो उसको टाइम मतलब चाल क्या होगी उसकी, तो घटती है, तो यक्स माइनस वाई चाल हो गई, ठीक है। अब वो किलोमीटर कितनी दूरी चल रहा है, चार, तो दूरी की जगह में चार रख दिया, समय की जगह में दो घंटे रख दिया, तो दो बराबर चार बटे यक्स माइनस वाई के, यहाँ पे भी एक मान लेंगे, ठीक है, तो दो इसके नीचे चला जाएगा और एक्स माइनस वाई इधर हो जाएगा, तो बन गया एक्स माइनस वाई बराबर चार बटे दो के, दो का भाग कर देंगे चार में तो आ जाएगा एक्स माइनस वाई बराबर दो के, ये समीकरण नंबर हमारा बन जाएगा दूसरा। अब देखिए कंडीशन जो हमारी फर्स्ट बन गई, कंडीशन सेकेंड बन गई। अब बस हमें क्या करना है, समीकरण एक व दो को हल कर लेना है।
चलिए आगे हम इस समीकरण एक व दो को हल कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे हल करने के लिए विलोपन लगा देंगे, बस हम समीकरण एक व दो को जोड़ देते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं स्टेप। देखिए समीकरण एक व दो को जोड़ देंगे तो देखिए जोड़ेंगे जब तो ये प्लस ये माइनस, तो y से y क्या हो जाएगा कैंसिल, और x से x आपस में जुड़ जाएगा, कितना बन जाएगा टू एक्स। दस और दो जोड़ देंगे कितना आ जाएगा बारह। तो x बराबर जब निकालेंगे दो का भाग यहाँ पे नीचे आ जाएगा, क्योंकि जब भी मल्टीप्लिकेशन में होता है सामने वाले के बटे में आता है तो नीचे दो आ जाएगा, दो आ जाएगा, दो से बारह को कैंसिल कर देंगे कितना आ जाएगा छः। तो x बराबर हमारा कितना आ जाएगा छः आ जाएगा। अब देखिए जब x की वैल्यू हमारी छः निकल आई, यहाँ पे देख लीजिए आपको दिखाई पड़ रहा कि x की वैल्यू हमारी कितनी निकल आई है, छः निकल आई। तो हम समीकरण एक में उठा के इसका मान रख देते हैं, किसी में भी रख देते हैं। तो देखिए यहाँ समीकरण एक में हमने उठा के मान रख दिया, तो लिख दिया समीकरण एक में, ठीक है, मान क्या करने पर, रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में जब मान रख देंगे तो यहाँ पे x की जगह में छः प्लस वाई बराबर दस के, यहाँ पे कर देंगे पक्षांतर करने पर, पक्षांतर कर देंगे छः हो जाएगा, वो इधर आ जाएगा तो दस माइनस छः, दस में छः घटा देंगे कितना आ जाएगा चार आ जाएगा, तो y बराबर कितना आ जाएगा चार, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिख दिया हमने स्थिर जल में ऋतु के जो तैरने की चाल है वो है छः किलोमीटर प्रति घंटा, और जल धारा की जो चाल होगी वो होगी चार किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन होता है वो यहीं पे होता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर दो की बात कर लेते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दो, तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो टू का जो दूसरा क्वेश्चन है वो क्या है उसे पढ़ लेते हैं। सबसे पहले देखिए लिखा है दो महिलाएं एवं पांच पुरुष एक कसीदे के काम को साथ साथ चार दिन में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। दो महिलाएं और पांच पुरुष एक कसीदे के काम को साथ साथ चार दिन में पूरा कर सकते हैं। जबकि अगर बात करें तीन महिलाएं और छह पुरुष की तो ये इसको तीन दिन में पूरा कर सकते हैं। अब हमें ज्ञात करना है कि इसी कार्य को करने में अगर एक महिला कितना समय लेगी, एक महिला का काम निकालना है, और पुनः इसी कार्य को करने में एक पुरुष कितना समय लगाएगा। तो चलिए हम मान लेते हैं एक महिला को कितना लगेगा टाइम और एक पुरुष को यक्स और वाई मान लेते हैं। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। देखिए हमने यहाँ पे मान लिया, हमने माना कि माना कार्य को पूरा करने के लिए अकेली महिला को समय जो लगता है वो यक्स दिन लगता है और अकेले पुरुष को जो समय लिया जाएगा वो कितना उसको लगेगा, वाई दिन लगेगा। देखिए जब इस तरह से काम और दिन के जब भी क्वेश्चन आते हैं तो जब एक दिन का कार्य निकालते हैं, एक महिला का एक दिन का कार्य निकाल लेंगे तो ये बटे में चला जाता है, तो कितना हो जाएगा एक बटे यक्स। एक महिला का एक दिन का कार्य एक बटे यक्स और एक पुरुष का एक दिन का कार्य हो जाएगा एक बटे वाई। अब कंडीशन जो हमारी फर्स्ट है, ये कंडीशन फर्स्ट है, कंडीशन में बोला गया है दो महिलाओं और पांच पुरुषों द्वारा कार्य को चार दिन में पूरा किया जाता है। तो देखिए दो का इसमें गुणा करवा देंगे और पांच का यहाँ पे गुणा कर करवा देंगे, ठीक है। तो कंडीशन जो बन जाएगी वो बन जाएगी टू एक्स प्लस पाँच वाई बराबर कितने के, तो देखिए ये चार है, ये बटे में आ जाएगा एक बटे चार, ठीक है। चलिए देख लेते हैं आगे। तो देखिए ये हमारा जो है इस तरह से हमने बना दिया है टू एक्स प्लस पाँच वाई और चार दिन में वो कार्य पूरा करता है, चाहे गुणे में इसे चार लिख दें चाहे बटे में लिख दें, बात एक ही है। तो देखिए जो कंडीशन हमारी फर्स्ट बन गई है वो ये इस तरह से बन गई, ये चार इसके नीचे आ गया है। तो कंडीशन बन गई है दो बटे यक्स प्लस पाँच वाई बराबर एक बटे चार के। यहीं पर दूसरी कंडीशन की बात करें, दूसरी कंडीशन में बोला गया है तीन महिलाओं और छह पुरुषों द्वारा जो कार्य किया जाता है तीन दिन में पूरा किया जाता है, तो वही फिर उसी तरह से कर देंगे हम। देखिए यहाँ पे लिख दिया हमने, वहाँ पे अब तीन का गुणा और छह का गुणा करवा देंगे महिला पुरुष में। तो यहाँ पे लिख दिया तीन बटे एक्स प्लस छः बटे वाई कोष्टक के अंदर बाहर हमने तीन लगा दिया, गुणा करवा दिया। अब ये बराबर कितने के, एक के, तो अब ये तीन फिर इसके नीचे आ जाएगा। तो कंडीशन जो हमारी बन जाएगी सेकेंड वाली वो बन जाएगी तीन यक्स प्लस छः वाई बराबर कितने के, एक बटे तीन के। ये हमारा बन गया समीकरण नंबर दो। अब समीकरण एक व समीकरण दो को हमें हल कर देना है, ठीक है। समीकरण एक व समीकरण दो को हल कर देना है। तो देखिए हल जब हम करेंगे तो दोनों को बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। अब देख लीजिए यहाँ पे ये बटे फॉर्म में है, तो बटे फॉर्म में है इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पे एक बटे यक्स को ए मान लेंगे और एक बटे वाई को बी मान लेंगे। इससे जो सवाल हो जाएगा वो हमारा थोड़ा सा छोटा बन जाएगा। तो देख लीजिए समीकरण एक हमारा ये बना था, समीकरण सेकंड बना था, हमने सबसे पहले इसको लिख लिया है। अब देख लीजिए यहाँ पे एक बटे यक्स बराबर ए के मान लिया, एक बटे वाई बराबर बी के मान लिया। अब हम एक बटे यक्स की जगह में क्या कर देंगे ए और एक बटे वाई की जगह में बी रखने पर ये रख देंगे, समीकरण हमारा क्या बन जाएगा, तो समीकरण पहला बन जाएगा टू ए प्लस पाँच बी बराबर चार के, दूसरा बन जाएगा थ्री ए प्लस छः बी बराबर तीन के। अब देख लीजिए यहाँ पे चार जो है, चार को हम इधर भेज सकते हैं, तो इधर भेज देंगे तो बन जाएगा चार कोष्ठ में टू ए प्लस पाँच बी बराबर एक के, ये पहला समीकरण। ये दूसरा हमारा बन जाएगा तो थ्री, थ्री का गुणा इधर हो जाएगा तो तीन थ्री ए प्लस छः बी बराबर एक के। अब देखिए जब अंदर मल्टीप्लिकेशन करवाएंगे चार दूनी कितना हो जाएगा आठ ए और चार पंचे बीस, बीस बी, ठीक है, माइनस ये पक्षांतर कर लेंगे, माइनस वन बराबर कितने के, जीरो के। ये समीकरण नंबर तीन बन गया। अब देखिए यहाँ पे तीन का जब अंदर गुणा करवाएंगे तीन तिरका नौ ए प्लस अठारह बी, ठीक है, तिछंग अठारह, अठारह बी माइनस एक बराबर कितने के, जीरो के, तो ये बन जाएगा समीकरण नंबर चार। अब बस हम लगाना क्या है हमें, तो हमें लगाना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, ठीक है, क्या लगाना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड लगाना है, मतलब कि हमें लगाना है यहाँ पे आ, आपको बताया गया था वज्र गुणन विधि वही लगानी है। तो वज्र गुणन विधि का सूत्र सबको याद है, याद भी करवा दिया गया था, ठीक है। बी सी बी सी, ठीक है, यहाँ पे हमने कहा था इस तरह से याद कर लेना, बारह इक्कीस, ठीक है, इस तरह से तो वही सूत्र लगाया गया। फिर उसके बाद क्या था, वाई बराबर यहाँ पे उसके बाद था सी ए सी ए, ठीक है, और बीच में माइनस चिन्ह बारह इक्कीस, ठीक है, और फिर यहाँ पे था एक बटे ए बी ए बी, ठीक है, बारह इक्कीस, वही सूत्र यहाँ पे यूज किया गया है, सबके मान रखे गए और बस गुणा मल्टीप्लिकेशन करवा दिया गया है। तो देखिए B one C two minus B two C one, ठीक है, तो बी वन ये हमारा और ये हमारा, इस तरह से हमको मल्टीप्लिकेशन करवाना है। तो देखिए बीस का गुणा जब आप इस तरह से करोगे, देख लीजिए यहाँ पे, देखिए पहले हमको इस तरह से इस तरह से मल्टीप्लिकेशन करवाना, हमने करवा दिया बीस इक्के बीस, तो ये करवा दिया माइनस का बीस आ गया, ठीक है, बीच में चिन्ह माइनस होता ही है। अब यहाँ पे एक का गुणा अठारह से करवाएंगे तो माइनस वन, एक का गुणा करवाएंगे तो माइनस अठारह आ जाएगा। अब बी वाले में करवाएंगे तो बी वाले में किस तरह से करवाएंगे, तो बी वाले में सी ए सी ए होता है, तो देखिए इस तरह से मल्टीप्लिकेशन होगा बी वाले में, इसका इधर हो जाएगा और इसका इधर हो जाएगा। इस तरह से मल्टीप्लिकेशन करवाएंगे तो आठ, देखिए नौ एक के नौ, तो नौ लिख दिया माइनस का नौ क्योंकि माइनस वन। अब आठ का करवाएंगे तो माइनस का आठ, ये माइनस बीच में माइनस लगा दिया। अब इसी तरह से देखिए हमारा थर्ड वाला, थर्ड वाले में ए बी होता है तो इसका मल्टीप्लिकेशन इधर, इसका इधर, अठारह का आठ से करेंगे एक सौ चवालीस और नौ का दो से करेंगे तो एक सौ अस्सी कर दिया। अब सबको घटा लेते हैं, सबको घटाएंगे तो देखिए कितना आता है हमारा। देखिए यहाँ पे जब हमने ये किया गया माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा तो आ जाएगा माइनस का दो, माइनस बीस में घट जाएगा, प्लस का अठारह तो माइनस दो, यहाँ पे हो जाएगा माइनस माइनस प्लस तो नौ में एक घटा देंगे माइनस का एक, यहाँ पे घटा देंगे एक सौ चालीस में एक सौ अस्सी तो कितना आ जाएगा माइनस छत्तीस। अब देख लीजिए हम वेन करके इसमें कर देंगे, तो पहले वेन हमने कर दिया है तो यहाँ पे लिख देंगे वेन, दो दो पार्ट हम बराबर करते हैं, पहले इसको इसके बराबर करते हैं फिर इसको इसके बराबर करते हैं। तो पहले वाले को हम तीसरे के बराबर कर देते हैं, तो लिख दिया ए बटे दो बराबर एक बटे छत्तीस के। तो देखिए ए बराबर जब करेंगे तो इसका मल्टीप्लिकेशन इधर इधर करेंगे, दो बटे कितना आ जाएगा छत्तीस के। जब दो बटे छत्तीस आ जाएगा तो ए बराबर आ जाएगा एक बटे अठारह के। तो ये मान हो जाएगा हमारा ए का, किसका मान हो जाएगा ए का। अब इसी तरह से हम बी का मान भी निकाल लेंगे, तो जब बी का मान बी का मान निकालेंगे तो बी वाले में भी हम यहाँ पे लिख देंगे वेन. अब बी वाले को इसके बदले बराबर में लिखेंगे तो लिख दिया बी बटे एक बराबर एक बटे छत्तीस के, दोनों में माइनस माइनस है तो माइनस माइनस काट देंगे, कितना आ जाएगा प्लस। तो देखिए यहाँ पे काट दिया गया, प्लस बन गया, तो बी बराबर जो आ जाएगा वो कितने के आ जाएगा एक बटे छत्तीस के। देखिए ए का मान भी पता हो गया हमें एक बटे अठारह, बी का मान एक बटे छत्तीस। हमने माना था ए बराबर एक बटे एक्स एक बटे वाई, तो हम लिख देंगे मान रखने पर ए वा, यहाँ पे लिख देंगे ए वा बी के मान रखने पर।
ए का मान रख दिया एक बटे अठारह, बी का मान रख दिया एक बटे मतलब एक बटे ए का मान रख दिया एक बटे एक्स, बी का मान रख दिया एक बटे वाई। अब बस हमें करना क्या है, तो हम कर देंगे इनका तिर्यक गुणा। तिर्यक गुणा करेंगे, एक्स बराबर कितना आ जाएगा अठारह के और वाई बराबर कितने आ जाएगा छत्तीस के। तो एक्स और वाई दोनों की वैल्यू हमारी निकल आएगी, ठीक है। चलिए यहीं से जो अगला क्वेश्चन चलते हैं, तो अगले क्वेश्चन पे
देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, रूही 300 किलोमीटर दूरी पर स्थित अपने घर जाने के लिए कुछ दूरी रेलगाड़ी द्वारा तथा कुछ दूरी बस द्वारा तय करती है। यदि वह 60 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तथा शेष बस द्वारा यात्रा करती है तो उसे चार घंटे लगते हैं। यदि वह सौ किलोमीटर रेलगाड़ी से जाती है तो शेष बस से यात्रा करे तो उसे दस मिनट अधिक लगते हैं। रेलगाड़ी एवं बस की जो चाल बतानी है वो कह रहा है रेलगाड़ी और बस की चाल क्रमशः ज्ञात कीजिए, तो ये हमें ज्ञात करना है। चलिए क्वेश्चन में देख लेते हैं। देखिए जो टोटल दूरी है रूही के घर की वो 300 किलोमीटर, ठीक है। अब यहाँ पे कहा गया है वो रेलगाड़ी और बस दो चीज़ों से यात्रा करती है अपने घर तक जाने के लिए। पहली कंडीशन में बोला गया है कि वो 60 किलोमीटर जब रेलगाड़ी से तय करती है और शेष जो तय करती है वो बस के द्वारा तय करती है, तो वो दूरी उसे तय करने में चार घंटे लगते हैं, ठीक है। अब वहीं पर दूसरी कंडीशन में बोला है जब वो 100 किलोमीटर रेलगाड़ी से दूरी तय कर लेती है और शेष बस द्वारा करती है, ठीक है, तो उसे 10 मिनट अधिक लगते हैं, मतलब चार घंटे में 10 मिनट जोड़ देंगे, मतलब कि 10 मिनट को इस, इस तरह से लिखते हैं दस बटे साठ, ठीक है, तो इस तरह से जोड़ देंगे तो 10 मिनट अधिक लगते हैं। तो हमें ज्ञात करना है रेलगाड़ी व बस की क्रमशः चाल जो है वो ज्ञात करनी है। तो मान लेंगे कि माना रेलगाड़ी एवं बस की क्रमशः जो चाल है वो यक्स किलोमीटर प्रति घंटा और वाई किलोमीटर प्रति घंटा है। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमने मान लिया है, माना रेलगाड़ी की जो चाल वो हमने मान ली यक्स किलोमीटर घंटा। वहीं पे अगर बस की बात करें तो बस की जो चाल हमने मानी है वो वाई किलोमीटर घंटा। देखिए ये सूत्र होता है चाल बराबर दूरी बटे समय। अगर हमें समय निकालना होगा तो सूत्र बन जाता है समय बराबर दूरी बटे चाल, ठीक है, ये सूत्र अप्लाई होगा यहाँ पर, ठीक है, ये तो सूत्र लिख दिया गया, ये वाला सूत्र अप्लाई होना है क्योंकि समय की यहाँ पे बात की गई है। अब देख लीजिए कुल यात्रा की जो दूरी थी यहाँ पे लिख दिया गया कितनी थी, 300 किलोमीटर। पहली कंडीशन में फर्स्ट केस में बोला गया है कि रेलगाड़ी से तय की गई जो दूरी है वो 60 किलोमीटर है, वो कितनी है, 60 किलोमीटर। और वहीं पे अगर बस से तय कर रही दूरी, तो बस से जब तय करेगी तो देखिए रेलगाड़ी की जो दूरी है वो हमको कुल दूरी में घटा देना है, तो हमारी किसकी निकल आएगी, शेष दूरी, मतलब बस की दूरी निकल आएगी। तो बस की जो दूरी आ गई वो आ गई 240 किलोमीटर। अब सूत्र हमें अप्लाई करना है यही वाला, कौन सा, समय बराबर, ठीक है, दूरी बटे क्या, चाल, ठीक है। तो देखिए पहले की अगर दूरी बात करें, रेलगाड़ी से बात करें तो रेलगाड़ी की आ जाएगी साठ बटे एक्स आ जाएगी, क्योंकि रेलगाड़ी की दूरी साठ है। अगर रेलगाड़ी की चाल देखें तो रेलगाड़ी की चाल यही एक्स है, तो हम लिख देंगे साठ बटे एक्स। वहीं पे अगर बस की हम समय की बात करेंगे तो बस का जो समय होगा वो हो जाएगा, प्लस लिख देंगे यहाँ पे, बस का अगर जोड़ेंगे तो बस की जो दूरी है वो 240 किलोमीटर, बस की जो चाल है वो वाई किलोमीटर, तो लिख देंगे यहाँ पे क्या लिखेंगे, 240 बटे वाई, ठीक है। ये हमारा समय हो गया और कुल समय हमको दिया था क्वेश्चन में पीछे दिया है कुल समय कितना था, तो कुल समय यहाँ पर था चार घंटे, तो हम बराबर किसके लिख देंगे, चार घंटे के, ठीक है, आ गया। तो ये क्वेश्चन हमारी बन जाएगी। तो देख लीजिए आगे, देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन हमारी क्या बन रही है, टोटल समय जो चार घंटे था तो इक्वेशन हमारी बन जाएगी साठ प्लस यक्स प्लस दो सौ चालीस बटे वाई बराबर चार के, समीकरण नंबर एक। इसी प्रकार सेम इसी प्रकार दूसरी कंडीशन भी हमारी होगी, दूसरी कंडीशन भी इसी प्रकार करेंगे। दूसरी कंडीशन में बोला गया है कि रेलगाड़ी की जो दूरी थी वो सौ किलोमीटर और रेल बस की जो है तो बस टोटल दूरी में हम क्या करेंगे, सौ घटा देंगे, दो सौ किलोमीटर निकल आई। कुल समय इसमें चार घंटे दस मिनट था, तो हमने लिख लिया कुल समय कितना हमारा चार घंटे दस मिनट, क्योंकि वहाँ बोला गया था भाषा में कि दस मिनट अधिक लगते हैं, अधिक लगेंगे मतलब कि चार में हम दस जोड़ देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिख दिया हमने, जब मिनट को घंटे में बदलते हैं तो इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, चार प्लस दस बटे साठ, इसको काट देंगे कितना आ जाएगा एक बटे छः, छः का गुणा इसमें चार में करवा देंगे, छः चौको चौबीस, चौबीस में एक जोड़ देंगे कितना आ जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस बटे चार, जो टोटल समय निकला हमारा सेकेंड कंडीशन में वो पच्चीस बटे चार। तो हम ये इसकी भी इक्वेशन बना सकते हैं, तो इसकी इक्वेशन क्या बनाएंगे, लिख देंगे रेलगाड़ी की जो हमारी दूरी वो सौ है, चाल हमने यक्स मानी थी, यहाँ पे दूसरी जो बस की है वो दो सौ है, यहाँ पे वाई माना था, बराबर कितने के, तो पच्चीस बटे कितने के, छः के। अब ये समीकरण नंबर हमारा दो बन गया, बन गया। अब समीकरण एक और दो को हम क्या कर देते हैं, हल कर देंगे। चलिए चलते हैं आगे हल करते हैं। तो देखिए ये समीकरण हमारा दो बन गया है, सौ एक्स प्लस दो सौ वाई बराबर कितने के, पच्चीस बटे छः छः के, ठीक है। तो ये हमारा जो समीकरण नंबर दो बन गया। अब समीकरण एक व दो को हम हल कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे। देखिए यहाँ पे समीकरण एक और दो को हल किया गया है, देख लीजिए यहाँ पे, देख लीजिए सवाल जो है हमारे इक्वेशन, फर्स्ट इक्वेशन ये बनी थी, सेकेंड इक्वेशन ये हमारी बनी थी। यहाँ पे तो हमने क्या किया, इसको छोटा करने के लिए सवाल को हम यहाँ पे एक बटे एक्स को ए मान सकते हैं और एक बटे वाई को बी मान सकते हैं। मान लेंगे, क्वेश्चन छोटा बन जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन बन गया हमारा साठ ए दो सौ चालीस बी बराबर कितने के, चार के। दूसरी जो इक्वेशन बन जाएगी वो बन जाएगी सौ ए, क्योंकि हमने ये मान लिया, ठीक है, और दो सौ बी बराबर कितने के, पच्चीस बटे छः के, ठीक है। अब देखिए छः का क्या हम इधर मल्टीप्लिकेशन करवा सकते हैं, करवा देंगे, इसके नीचे एक मान लेंगे, छः का मल्टीप्लिकेशन इधर करवा देंगे, छः का मल्टीप्लिकेशन इधर करवाएंगे तो ये बन जाएगा छः सौ ए प्लस बारह सौ बी बराबर कितने के, पच्चीस के, ठीक है। ये बन जाएगा हमारी, ये हमारी बन जाएगी अगली क्वेश्चन, अगली क्वेश्चन, ठीक है। तो अब देख लीजिए, इधर देख लीजिए, ये हमारी साठ ए प्लस दो सौ चालीस बी बराबर कितने के है, चार के। तो इसे इन दोनों में बराबर करना है तो हम इसमें कितने गुणा करवा देंगे, दस का गुणा करवा देते हैं, ठीक है। तो हम लिख देंगे क्या, दस का गुणा करने पर, ठीक है, लिख सकते हैं, तो लिख देंगे यहाँ पे, देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे हम लिख सकते हैं समीकरण, एक मिनट, यहाँ पे समीकरण तीन को हमने घटा दिया है चार से, लेकिन गुणा नहीं लिखा है, तो समीकरण तीन में यहाँ पे लिख देंगे कितने का, दस का गुणा करके, ठीक है, दस का गुणा करके समीकरण चार को घटाने पर, ठीक है। समीकरण दस में, ए, समीकरण पहले हम तीन में क्या करेंगे, ये जो हमारा समीकरण है इसमें हम कितने गुणा करवा देंगे, दस का गुणा करवा देंगे। जब इसमें हम दस का गुणा करवा देंगे तो ये बन जाएगी छः सौ ए, यहाँ पे, यहाँ पे लिख दीजिएगा दस का दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में क्या करने पर, गुणा करने पर, ठीक है। तो लिख देंगे गुणा करने पर, गुणा करवा देंगे तो ये आ जाएगा छः सौ ए, चौबीस सौ ए और चालीस बन जाएगा, ठीक है। ये इसे इस क्वेश्चन, इस मतलब इक्वेशन को हमने मान लिया तीन और इसको मान लिया चार। अब हमने लिख दिया कि समीकरण तीन व चार को घटाने पर, जब घटाएंगे दोनों को, घटाने पे जो सेम होता है वो कट जाएगा, तो छः सौ से छः सौ क्या हो जाएगा, कैंसिल, बचेगा कितना, चौबीस सौ और बारह सौ, चौबीस सौ बारह सौ घट जाएगा, चौबीस सौ में कितना आ जाएगा बारह सौ, चालीस में पच्चीस घट जाएगा कितना आ जाएगा पंद्रह। तो बी बराबर निकालेंगे तो आ जाएगा पंद्रह बटे बारह सौ के, पंद्रह के भाग बारह सौ में देंगे तो कितना आ जाएगा एक बटे अस्सी के, मतलब बी बराबर कितना आ जाएगा एक बटे अस्सी। अब बी बराबर एक बटे अस्सी हम उठा के समीकरण चार में रख देंगे, तो लिख देंगे समीकरण, यहाँ पे लिख दीजिए ऊपर ही, समीकरण चार में बी का क्या करने पर, मान रखने पर, बी का मान रख देंगे। तो देखिए यहाँ बी का मान एक बटे अस्सी रख दिया, जीरो जीरो कैंसिल, ठीक है, आठ से हमने काट दिया एक सौ बीस को, तो आ गया हमारा कितना पंद्रह आ गया, कितना आ गया पंद्रह, जब कटिंग हमने की तो काट दिए तो पंद्रह आ गया और बराबर में है कितना पच्चीस, ठीक है। तो हम यहाँ पे हम लिख देंगे पक्षांतर करने पर, ठीक है, पक्षांतर करेंगे, जब पक्षांतर करेंगे तो ये पच्चीस इधर है पंद्रह इधर जाएगा, किसमें हो जाएगा माइनस में, माइनस में है पच्चीस में पंद्रह घटाएंगे कितना आ जाएगा दस आ जाएगा, ठीक है, और छः सौ ए के बराबर है तो ए बराबर जब लिखेंगे तो छः सौ इसके नीचे आएगा, तो ए बराबर हमने कर दिया कितना दस बटे सौ, छः सौ, ठीक है। तो दस रुपये जब छः सौ करेंगे तो देखिए जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा जो आंसर आ जाएगा ए बराबर वो कितना आ जाएगा, तो ए बराबर आ जाएगा हमारा एक बटे साठ के, ठीक है, कितना आ जाएगा ए बराबर एक बटे साठ के। तो देखिए बी और ए की वैल्यू निकल आई है। अब बी और ए की वैल्यू उठा के हम कहाँ जहाँ हमने माना था वहाँ उठा के रख देते हैं, तो उठा के रख देंगे। देखिए चलिए आगे देख लीजिए, यहाँ हम उठा के मान को रख देते हैं, हमने साइड में लिख दिया ए बराबर एक बटे साठ, बी बराबर कितना एक बटे अस्सी, यहाँ पे लिख देंगे ए व बी का क्या करने पर, मान रखने पर, ए व बी का मान रखने पर। देखिए ए का जब हम मान रखेंगे तो एक बटे एक्स बराबर कितने के, एक बटे साठ के, तो हम यहाँ पे तिर्यक गुणा करवा देंगे। जब तिर्यक गुणा करवाएंगे तो एक्स बराबर जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा साठ के। यहाँ पे भी हमने बी का मान रख दिया, यहाँ पे भी हम तिर्यक गुणा करवा देंगे, तिर्यक गुणा करवाएंगे तो वाई बराबर जो होगा वो कितना आ जाएगा अस्सी आ जाएगा। तो देखिए एक्स और वाई की हमारी वैल्यू आ गई है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि रेल गाड़ी की चाल कितनी निकल आई, तो रेलगाड़ी की जो चाल निकली हमारी वो हमने एक्स माना था तो साठ किलो प्रति घंटा। वहीं पे बस की चाल की बात करें तो हमने बस की चाल वाई माना था तो बस की चाल आ जाएगी हमारी कितनी, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड आ जाएगी, ठीक है। दोनों की चाल निकल आई, यही हमारा क्या हो गया आंसर। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए यहीं से जो हमारे क्वेश्चन था वो समाप्त होता है, एंड होता है। तो यहीं से जो ये 3.6 एक्सरसाइज है वो फिनिश होती है। कल हम पढ़ेंगे सिक्स, थ्री पॉइंट सेवन एक्सरसाइज, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही।